हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे singhare ki sabji जो खाने में बहुत टेस्टी होती है और सभी सब्जियों से कुछ हटकर होती है। ये सीजनल सिंघाड़े में सब्जी खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। यहाँ पे हमने हाफ के जी सिंघाड़े लिए हैं और उनके छिक्कन निकाल दिए हैं। और सिंघाड़े लेते समय में ध्यान देना है, सिंघाड़े हमें हल्के से टाइट सिंघाड़े लेने हैं जिससे सब्जी और टेस्टी बनती है। और इसको हमें पीसेस में कट करना है। छोटे सिंघाड़े हैं तो दो पीसेस में और बड़े सिंघाड़े हैं तो उसको तीन पीसेस में हमें कट कर लेना है। और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ नए अपडेट पाने के लिए। और वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, तभी आपकी सब्जी अच्छी बनकर रेडी होगी। ये देखिए, हमने सारे सिंघाड़ों को कट कर लिया और अच्छे से इनको पानी से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे हम दो प्याज लेंगे, एक टमाटर लेंगे और थोड़ी सी अदरक, तीन से चार पीस लहसुन के और तीन हरी मिर्च। इन सभी को हम ग्राइंड करना है मिक्सी में। प्याज को कट करेंगे और जार में डालते जाएँगे। ये सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। सिंघाड़ों की सब्जी हर सब्जियों से हटकर होती है। इसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर रेडी होती है। आप हमारी ट्रिक से बनाएँगे तो इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे, इसको ग्राइंड कर लेंगे। टमाटर बाद में हम ग्राइंड करेंगे। यहाँ पे हमने एक कुकर लिया है। अब इसमें हम वन किचन स्पून ऑयल डालेंगे। ये सब्जी टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाना बहुत ही इजी है। ऑयल को अच्छे से हमें गर्म कर लेना है और इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। चार काली मिर्च, हींग, जीरा, दो लौंग और एक बड़ी इलायची। जब ऑयल अच्छे से हमारा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम सारे खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। ऑयल गरम हो चुका है। अब इसमें सबसे पहले हमें हींग डालनी है, फिर जीरा, जीरा को हल्का सा चटकाना है। चटकाने के बाद में हम ये सारी गरम मसाले ऐड कर देंगे, खड़े गरम मसाले। इसको हल्का सा हम चटका लेंगे। चटकाने के बाद में इसमें हम प्याज और लहसुन की प्यूरी ऐड करेंगे। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसको हम भून लेंगे मसाले को। ये देखिए हमारा मसाला भुन चुका है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसाले ऐड करने में एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, गैस को स्लो कर देना है हमें। इसमें नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। फिर इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे आधा चम्मच। इससे कलर अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। इससे सब्ज़ी तीखी नहीं बनती है। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से मसाले को हमें भून लेना है। जब तक साइड से ऑयल ना निकल आए तब तक हमें मसाले को भूनना है। ऐसे ही हम चलाते हुए इसको भून लेंगे। ये देखिए हमारा मसाला पक चुका है। ऐसे हमें भून लेना है। मसाले को हमें मीडियम फ्लेम में भूनना है। अब इसमें हम टमाटर प्यूरी ऐड करेंगे। जो हमने टमाटर लिया था उसकी हमने प्यूरी बना ली थी, उसको हमें ऐड कर देना है। और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे चलाते हुए। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इसको आप ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है ये। अब इसमें हम टमाटर भुनने के बाद में अच्छे से भून लेना है। जब टमाटर हमारे अच्छे से भुन जाएंगे, कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम फ्लेम में हमें भूनना है ताकि हमारा मसाला नीचे से जले नहीं, इसलिए हम इसको कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे। ये देखिए अब हमारा मसाला लमसम भुन चुका है। इसको थोड़ा सा और हम भून लेंगे। ऐसे चलाते हुए हमें भूनना है। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नए अपडेट पाने के लिए। अब इसमें हम सिंघाड़े ऐड करेंगे। अच्छे से हमने पानी से वॉश कर लिया था। इसको दो से तीन पानी में ही हमें वॉश करना है ताकि इसकी गंदगी जितनी है वो साफ हो जाए। फिर इसको हम ऐड करेंगे। ऐड करके इसको अच्छे से हम चला लेंगे ताकि सारा मसाला जो है वो सिंघाड़ों में मिक्स हो जाए। एक मिनट के लिए इसको ऐसे ही हमें चला चला के पकाना है। फिर उसके बाद में अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसकी ग्रेवी आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा इसमें, लेकिन हमने दो ग्लास पानी ऐड किया हुआ है। मिक्स करने के बाद में इसमें फिर से हम एक ग्लास पानी और ऐड करेंगे। ये देखिए अब इसको हम चला लेंगे। चला के इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम में इसमें हम एक सीटी लगाएंगे।
एक सीटी ही हमें लगाना है, अगर आप ज़्यादा सीटी लगाएंगे तो सिंघाड़े गल जाएंगे। देखिए अब हमारी सीटी निकल चुकी है। देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। ये देखिए कितनी परफेक्ट रेडी हुई है हमारी सब्जी। कितना अच्छा इसका कलर आया है, क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया था। अब इसमें हम थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे, इससे महक अच्छी आ जाती है। इसमें आप धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं, हमने इसमें कस्तूरी मेथी ऐड करी है। इसका एक्स्ट्रा पार्ट जो है वो हम निकाल देंगे, इसको हल्का सा हम चला देंगे। अब इसको एक बाउल में हम निकाल लेंगे। ये सब्जी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है, बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। आप इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो सभी लोग आपसे बार-बार सब्जी मांगेंगे। इतनी टेस्टी और स्वादिष्ट ये सब्जी लगती है कि खाने वाला अपनी उंगलियों को चाटता रह जाएगा। इतनी टेस्टी और स्वादिष्ट सब्जी बनकर रेडी होती है ये। ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। इसको हमने एक बाउल में निकाल लिया है, आपको ऐसे भी हम दिखाते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। इसको ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सब्जी बनती है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनी हुई है। इसको बनाना भी आसान है और खाने में लाजवाब है। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नए अपडेट पाने के लिए। Thank you.